अब इस Tharmsal Model के, Tharmsal Model की कुछ कमिआा थी, कमिया क्या थी, किげवल यह explain कर पाया था, या मैं ऐसे कहूँ कि यह explain कर पाया था, कि Electrons के arrangement के तो बता दिया, लेकिन Protons एवं Neutrons का arrangement के अरेंजमेंट को explain नहीं कर पाये थी, मैं आपको पिछले क्लास कंदर में लिखवा दिया था फिर हमने बोर का मॉडल पढ़ने वाले थी जिसका मैं बता दिया थे कि बोर का जो मॉडल दिया था वो किस एक्सपेरिमेंट के दोरा दिया था मतलब उस experiment के दवार उन्होंने क्या का conclusion निकाला था आज exact बोर पर माडू model पढ़ने वाले हैं और इसमें ये लिखने वाले हैं कि जो experiment के दवार उन्होंने conclusion निकाला था conclusion लगाने के बाद उन्होंने कैसे model में क्या कै statement है देखना अब आपकी बहुत basic system शुरू हो चुके हैं ये चीज आपको 100% समझ में आने चाहिए कहीं पस भी doubt होगा जरूर message करके पूछ लेना नई तो गलबल हो जाएगा बेटा क्योंकि अगर यहां आप miss करते हैं तो 100% आगे आपको problem होने वाला होगा इसलिए आप ऐसा कोशिस करना कि आपको सारे के सारे बाते clear हो और मैं भी ऐसे कोशिस करूँगा कि आपका जो hesitation है जो बच्चे पूछ नहीं पाते हैं classes के अंदर में उनको भी ये बाते हैं असानी समझ में आजाए पर आपको आप तो दूर हो बहुत बच्चे क्या तो सामने बोल नहीं पाते हैं पर message में तो कर सकते हो आपको तुम्हें जानता भी नहीं हो क्या कर रहे हैं मुझे ही पता नहीं है तो आप चाहो तो वहां से direct पूछ सकते हो अगर नहीं लेकिन कोशिस तो यही करता हो क्या आपको confusion ना रहा जाए लेकिन फिर उसके बाद रहा जाता तो अलग बात है हाँ बेटा एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहरा था बहुत सारे बच्चों ने अभी तक books ने लिया होगा yes or no जरेक बर बताओ क्योंकि आपको मैं ना कुछ books प्रवाइड करने वाला होंगा खुद से ही चार-पांच books पहले मुझे बता दो कि आपने books लिया है की नहीं बहुत लोग नहीं लिया होगा मेरे ख्याल से यह बात मुझे बाद में कोई बात नहीं next चलते बेटा रदरफोर्ड मॉडल की हो रदरफोर्ड मॉडल देखो क्या कहता है बहुत सिंपल सा स्टेटमेंट है इसका कहना यह था कि भाई कल हम लोग जब रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट पढ़ रहे थे तो हमने यह पाया था कि जब उन्होंने एक एटम के थ्रू एटम से होकर किसी अलफा रेज को हिलियम नुकलियाई को पास कर आया था तो उन्होंने यह देखा कि कुछ रेडियेशन एटम से होकर आर पार निकल जा रहे थे कुछ डेवियेट हो रहे थे और बहुत कम मतलब लगबग एक या दो रेडियसन ऐसे थे जो वहाँ पस जाके टकराए और टकराने के बाद एक स्वसी डिग्री पर वापस आ गया ऐसे हमने लिखवा दिया था तो इस एक्सपेरिमेंट के दुआर उन्होंने क्या कंकुलूजन निकाला था वो मैं अभी आपको समझाता हूँ देखिएगा अगर आप धेरिस स्टेटमेंट को समझना चाहे मैं साइड में लिकरा हूँ देखिएगा यह बेटा उन्होंने यह बोल के रखा था कि एक्टम एक्चुल में दो पार्ट से मिलकर बना होता है देखिए कैसे एक पार्ट को हम बोलेंगे सेंटर या इसको बोल सकते हैं न्यूकलियस पार्ट तो इनका यही स्टेटमेंट था कि मेरे एक्स्पेरिमेंट के द्वारा मुझे ऐसा लग रहा है कि एटम को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं जिसका पहला पार्ट को हम लोग बोलना पसंद करनेंगे न्यूकलियर रीजन हिंदी में का बोलेंगे इसे इसे हम बोलेंगे नाभिकिये छेत्र इसी तरह से इसके अलावा कि ये न्यूकलियस रीजन के अलावा इसके बाहर वाला पार्ट जो बच गया है मतलब देखो ये जो पार्ट यहां से दिखाई दे रहा है इस पार्ट को उन्होंने का बोलके रखा था nucleus region और इसके बाहर जो atom का बाग बच जाता है जिसे alpha r पार निकल जा रहे थे उस part को उन्होंने बोला था extra nucleus region तो ये बात तो समझ में आ गया कि ये atom दो part से मिलकर बना होता है nuclear region एवं दूसरा extra nucleus region थर्ड पोई उसके बाद इन्होंने ये बताया था कि nucleus region के अंदर में मतलब कि इसके अंदर में केवल दो particles पाये जाते हैं हलाकि दो उस समय की बात है बाद में तो और आपको बताऊं कितने परकार के particle पाये जाते हैं लेकिन आभी तक आपने जो 9th class के अंदर में सीखा वही basics चल रहा है तो फिलाल में ये बता देते हैं कि nucleus region में या nucleus part के अंदर में दो type के particle पाये जाते हैं proton एवं neutron ये किस base पर कहा था अभी मैं आपको समझाओंगा दूसरी बात जो कि extra nucleus region है इस extra nucleus region के अंदर में केवल एक ही particle पाये जाते हैं और उनका नाम है electrons तो ये बात तो आपको confirm समझ में आ गया कि atom के center वाले part में proton और neutron पाये जाते हैं जबकि उसके बाहरी वाले भाग को जिसको हमने बोल रखा है extra nucleus region इसके अंदर में electrons present होते हैं तो चलो हम इसको statement wise लिखते जाते हैं क्या क्या मैंने आपको बताया है चलिएगा one by one करके तो पहला point तो इनका यही कहना था कि इस model के अनुसार atom दो पार्ट से मिलकर बना होता है तो लिखिए मेरे साथ लिखना इस model के अनुसार इस model के अनुसार या according atom two parts से मिलकर बनता है two parts से मिलकर बना होता है कौन कौन सा A को बोलेंगे nucleus region और B part को हम बोलेंगे extra nucleus region ठीके बेटा एक nucleus region और दूसरा मैंने बोल रखा है extra nucleus region तो आगे हम लोग क्या explain करने वाले हैं देखिएगा देखो इसका second point मैंने क्या बता रखा है second point मैंने बोल के रखा था कि nucleus region के अंदर में nucleus region में में electron नहीं proton एवं neutrons proton एवं neutron प्रेजन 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 होते हैं जबकि जबकि extra nucleus region में एक्स्टर nucleus region में electron प्रेजन होते हैं electron प्रेजन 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 होते हैं चलो यह हो गया बेटा यह आपको मैंने statement लिखवा दिया है पहले copy कर लो हो जाए बता देना अब वीडियो आप बोल रहा हो कि clear नहीं आ रहा है मेरे में दे ख्लियर आ रहा है बेटा मैं जो देख रहा हूं इसमें दे ख्लियर है बिल्कुल क्लियर आ रहा है यह कौन बोल रही है दिख्चा विसकर में बोल रही है clear नहीं आ रहा है और वहीं बारवर बोल रही है हो सकता आप क्या network problem हो हाँ बेटा नेक्स चलते हैं आज पानी भी आया ना इस वज़़े से प्रॉब्लम हो सकता है third point देखिएगा third point आपको बहुत important point बताता हूँ यहाँ पर समझते हैं पहले देखो उन्होंने ये बोला कि extra nucleus region के अंदर में जो electrons पाजाते हैं वो electron stationary नहीं होते हैं मतलब स्थीर नहीं होते हैं बलकि ये high velocity के साथ उच वेगे के साथ nucleus के around revolve करते रहते हैं या मैं हिंदी में बोलू तो ये बोल सकता हूँ कि electron इस्थिर नहीं हो करके nucleus के चारो और लगातार घूमते रहते हैं यही हम लोग third point लिखने वाले हैं क्या मतलब मैं ये बताया कि electrons अगर इसके चारो और stationary नहीं रहके ये लगातार ऐसे घूमते रहते हैं ठीक है तो आगे यहीं पर समय लोग लिखने वाले हैं लिखिये गजरा मेरे साथ साथ की electrons electrons stationary state में नहीं है electrons ऐसे लिख लिखते हैं electrons nucleus के चारो और nucleus के चारो और high velocity के साथ high velocity के साथ के साथ लगातार लगातार move करते रहते हैं या मैं revolve revolve मतलब घूमना होता है लगातार revolve करते रहते हैं ओके ये third point होगे बेटा चौथा point हम लोग लिखने वाले हैं वो आप अर्षानी से लिख सकते हो देखो मैं पहले है दूसरा point को रफ कर रहा हूं तब तक आप तीसरे copy को तीसरे point को copy करो कि क्या प्रॉब्लम आ रही है हाई के बाद क्या लिखा है हाई velocity लिखा हो बेटा उच वेग लिख सकते हो इसके कि राइटिंग थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है तो वेलो सिटी लिखा हूं वेलो सिटी कि सी आई टी वाई है इस पहले हाँ हाई वेलो सिटी के साथ लगातार रिवाल्ब करते रहते हैं चलो फोर्थ पॉइंट लिखते हैं फोर्थ पॉइंट समझिएगा बहुत इंपॉड़न पॉइंट है ये अब आप से मैं पूछो बेटा देखिएगा कि क्या मैं बोल सकता हूं कि बताओ न९ूख्लियस का पार्ट तो बहुत कम दिखाई दे रहा होगा लेकिन एक्स्ट्रा न९ूख्लियस का जो पार्ट है वो बहुत जादा दिखाई दे रहा तो यहां पस लिख लिजिएगा कि दा अच्छा इंगलीज हिंदी लिखवाना पड़ेगा तो लिख लेते हैं यहाँ परस कि नूकलियस ऐसे बूल सकते हैं हाँ नूकलियस की साइज नूकलियस की साइज एटम की तुलना में एटम के कमपेर में में बहुत छोटा होता है यहाँ पस लिख देते हो एटम का साइज कितना होता है और किसी-किसी पूक्स में हलाकिस की साइज एप्रॉक्षिमेट बोल रहा हूं लगात मतलब ऐसे हो सकता है इस से ज़्यादा भी हो सकते कम लेकिन अप्रोक्सिमें जनरली बुक्स कंदर लिखे तो लिख देते हैं तो एटम की एटम की साइज एटम की साइज जनरली ऐसा बोला जाता है कि इसकी होती है टैन की पावर माइनस यह लिखेंगे 10 cm या 10 picometer है एक माढ़ देखना पड़ेगा मुझे क्वा है टैन की पावर माइनस 8 cm जब कि नूकलियस की साइज की इस नूकलियस की साइज कितना है 10 की पावर माइनस 13 cm 10 की पावर माइनस 13 सेंटिमेटर यह पॉइंट आपको याद रखने की जुरत नहीं है आप इतना खिवल याद रखिएगा कि नुकलियर्स की साइज एटम के कंपेर में बहुत कम होता है यह नेगलिजिबल के वराबर होता है यह आपको याद करना था नेक्स्ट हम लोग एक पॉइंट और यहाँ पस लिखने वाले होंगे देखिए कैसे बेटा यह बता दो कि अगर यह इलेक्ट्रॉंस ऐसे समझते हैं पहले कि अगर यह एटम्स है अगर यह इसका नुकलियर्स है और इलेक्ट्रॉंस इसके अराउंड में घूम रहा है जिस पर नेगटीब चार्ज होता है अच्छा यह पस थर्ट पॉइंट लिख भी लेते हैं और प्रोट्उंस पर पोजिटीब चार्ज होता है जब कि न्यूट्रान पर कोई चार्ज नहीं होता तो फोर्थ पॉइंट यह भी हम लिख लेते हैं पस रदर फोर्ड मॉडल के जब कि प्रोटॉन पर पॉजिटीब चार्ज होता है पॉजिटीब चार्ज होता है प्रोटॉन पर पॉजिटीब चार्ज होता है लेकिन यह एवम लिख लेते हैं और यह एवम न्यूट्रान पर कोई चार्ज नहीं होता नहीं होता है बस यह हम लोग लिखना था फिप्ट पॉइंट एक पॉइंट और लिख लिखते हैं सिक्स पॉइंट आज भी मुझे कमी दिखाई दे रहे है स्टुडेंट पानी आगे इस वज़ा से क्या इस पॉइंट लिखना है कि इलेक्ट्रों अगर नुकलियस के चारों और घूम रहा है तो क्यों घूम रहा है या ऐसा क्या रीजन है तो आपको यह बोलना पड़ेगा या ऐसे बता सकते हैं कि इलेक्ट्रों नुकलियस के चारों और एक अट्रेक्शन इलेक्ट्रों और नुकलियस के कारण एक अट्रेक्शन फोर्स लगता है इसको हम बोलते हैं Electrostatic Attraction Electrostatic Attraction इसी attraction के कारण ये nucleus के चारो और revolve करते रहता है एक problem और आने की chances है यहाँ पस आप जो जो सोड़ा advance दिमाग लग सकता है वो यह बोलेंगे कि electrons पर negative charge है और proton पर positive charge है तो 100% electrons को nucleus में आके गिर जाना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं होता है तो क्यों नहीं होता है वो आपको मैं बाद में समझाओंगा लेकिन फिलाल में हम यही लिख सकते हैं कि electrons और nucleus के बीच high attraction force लगने के कारण या centrifugal force ही कारण electrons nucleus के चारो और revolve करते रहता देखिए एक कैसे आप एक balty लिजेगा उस वारा balance रहता है और balance होने कारे लगातार घूमते रहता तो यही point हम लोग लिखने वाले हैं क्या लिखेंगे कि घूम इलेक्ट्रॉंस इलेक्ट्रॉंस एवं nucleus के बीच nucleus के बीच nucleus के बीच centrifugal force या इसे लिख सकते हैं electrostatic electrostatic attraction force attraction force के कारन electrons electrons nucleus के बीचारो और चारो और revolve करता है घूमता है बस बेटा ये था rudderford का model जो आपको fifth point समझना था हलाकि थोड़ी देर बाद इसको हम और भी fail कर देंगे ये fail हो जाएगा फिर दूसरा model आएगा उसको भी हम समझा लेंगे हाँ अब हो गए बेटा अपनी category में आ गए मतलब जितनी strength दिखाई दे रहा है चलिए हो जाएगा बता दे रहा है चलिए जाद नहीं पढ़ाएगे थोड़े बस पढ़ाएगे बस तो एक चीज़ और चलते बेटा इसको रफ करते हैं ये model आपको समझा दिया हो यहाँ बस एक इसकी drawback था क्या drawback था वो आप समझिएगा तो चलो यहाँ बस लिखो Rutherford model की कमिया drawback of Rutherford model तो मैं यहाँ पस लिख देता हूँ क्या कि drawback of Rutherford model Rutherford model यह क्या था बेटा बहुत इजी सा सिस्टम्स है इसको one by explain कर लेंगे देखो इनकी क्या problem था यह problem actual में create किया था Maxwell नामक scientist ने उन्होंने यह बोला था कि देखो अगर कभी भी कोई charge particles दूसरे charge particle के around revolve करता है मतलब ऐसे बोल देते हैं फिजिस का concept है यह plus Q है बेटा क्यों को मैं charge बोल रहा हूँ यह एक charge particle है इसी charge particle के respect में इसी के सापेक्च कोई दूसरा charge particle अगर इसके चार और घूमता है तो इसकी energy लगातार कम हो जाएदे देखो मैं क्या बताया हम कि यह charge particle Q है इसी का एक दूसरा charge particle में Q इसको 1 मान लो इसको आग 2 मान लो अगर यह Q2 इसी charge particle के around अगर घूमेगा तो इसकी energy लगातार कम होते जाएगी उन्होंने ऐसा बोला था किनोंने बोल के रखा था ऐसा उनका नाम था मैक्सवेल उन्होंने experiment सही बात भी सही है तो मतलब यह है बेटा कि अगर इसकी energy लगातार कम होगी तो जब यह दूसरी बार घूमेगा तो इसकी energy थोड़ा से down हो जाएगी कुछ इस तरह से उसके बाद लगातार कम कम करके कहां हो जाएगा यहां आके गिर जाएगा ऐवास सही भी है तो इसी तरह से अगर आप देखोगे तो एक atom के अंदर में nucleus कर positive charge था और एक electrons इसके चारो और लगातार घूम रहा था आप बात को मानते हो यह बात भी सही है तो यह बता दो कि अगर ऐसा हुआ तो experiment जो मैं पहले आपको बता है Maxwell का experiment वो 100% सही है तो इसकी according यह electrons की अगर यह electrons nucleus की चारो और लगातार गूमेगा तो इसकी energy कम होनी चाहिए और अगर इसकी energy लगातार कम होगी तो 100% electrons जब पहले चक्कर ऐसे लगा आ रहा था तो इसकी energy इतनी थी जब दूसरा लगाएगा तो थोड़ी और कम हो जाएगा जब तीसरा लगाएगा तो और कम होते जाएगा चौथा लगाएगा तो और कम होते जाएगा पांचमा लगाएगा तो और कम होते जाएगा मतलब कि जैसना जल्दे जल्द जितनी revolve करते जाएगी उस electrons के उदने energy कम होते जाएगा और अगर उसकी energy लगातार कम होते जाएगी तो एक condition ऐसे आएगा जहां पस ये electrons nucleus पे आके गिर जाएगा और atom का अस्थित्व नहीं रहेगा क्यों क्योंकि atom का अस्थित्व या atom को हम कब atom बोल सकते हैं जब electrons nucleus के चारो और घूमे लेकिन बताओ क्या Rutherford से ये पूछा गया कि भाई ये बता दो कि अगर ऐसा आप बोल रहे हो कि electrons nucleus के चारो और घूमता है तो 100% ऐसा होना चाहिए तो उन्होंने ये explanation नहीं कर पाया कि क्यों एक charge particle दूसरे charge particle के around या electron nucleus के चारो और घूम रहा है तो उसकी energy क्यों कम नहीं होती है यही उसकी drawback था इसका साप मतलब ये हुआ कि Rutherford atom के stability को explain नहीं कर पाया इसी experiment के द्वारा ही तो यहाँ पस लिख लेते हैं क्या drawback number one लिखना कि Rutherford या यह model लिख लेते हैं यह model atom की stability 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 को हिंदी में लिख देता हूं बहुत बच्चों को problem आएगी स्थाइत्व atom atom की stability को explain नहीं कर पाया explain नहीं कर पाया एक और है कि यह hydrogen spectrum के explain नहीं कर पाया वह देखेंगे बाद में लेकिन फिलाल में लिख भी सकते हैं और पॉइंट लिखना यह atomic spectrum यह मैं ऐसे बोल दूँ कि यह hydrogen spectrum को spectrum का होता है वह बात का topic में आपको समझाओंगा यह hydrogen spectrum को explain नहीं कर पाया यह भी बात जाएगा बोर पड़ान मॉलन के अंदर में तो मैंने यह चीज आपको समझा दे बीटा यह आपको याद रखना पड़ेगा यह चीजे कभी कभी questions में direct push लिये जाते हैं